ओं गण गणपतये नमाहा स्री गुरुदे वदत्त नमस्कार मित्रो प्रोफिट 666 चानेल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे मित्रो आज इस वीडियो में मैं आपको एक अत्यंत सरल लेकिन शक्तिशाली और जमतकारी श्री राम मंत्र के बारे में बताने चा रही हूँ जिसका मात्र स्मरन करने से शत्रू से होने वाली सारी परेशानिया बंध हो जाएगी अगर आपका शत्रू दुष्ट और अधर्मी है तो वह नश्ट हो जाएगा और अगर किसी गलत फैमी के वजह से वह आपका शत्रू बन गया है तो वह गलत फैमी दुर हो जाएगी याने कि श्री राम जी उस शत्रू को उसके करमों के नुसार दंडित करेंगे यह एक सात्विक शत्रू नाशक मंत्र है और जो लोग ऐसे मंत्रों के दुष्परिनामों के बारे में सोचकर चिंतित होते हैं वह इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि यह एक सात्विक शत्रु नाशक मंत्र है, जिसका प्रयोग करने से किसी भी प्रकार के दुश्परिनाम नहीं होते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भुलिए। और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक तरें। यहां मंत्र श्री राम चरित मानस इस महान धार्मिक ग्रंथ में बताई गई एक चोपाई पर आधारित है। इस मंत्र को बोलने के लिए खास पुजा विधी करने की अवशक्ता नहीं है। केवल श्री राम जी पर भक्ति और श्रद्धा होना अनिवार्य है। इस मंत्र का चाप सवेरे या रात को सोने से पहले सिर्फ पांच मिनिट करना है। मंत्र का वाचिक या मानसिक चाप किया जा सकता है। साधक को एक पल जिस शत्रू से उसे पिडा हो रही है। उस शत्रू के बारे में सोचना है। फिर श्री राम जी का स्मरन करके मंत्र को बोलना है। अगर आपके एक से जादा शत्रू है तो आप उन सब शत्रू के बारे में पहले सोच सकते हैं। और अगर आप गुप्त शत्रू से पिडित हो तो आपको एक छोटी सी प्यार्थना बोलनी है। हे प्रभू मुझे गुप्त और अंजाने शत्रूओं के पिडा से मुक्त कीजिए। उसके बाद आपको प्रभू श्री राम का स्मरन करके मंत्र चाप करना है। आगे जो मैं आपको मंत्र बताने चा रही हूँ, उसका पहले मैं आपको अर्थ बताने चा रही हूँ। गुपया ध्यान से सुनिए। जिनके सिर्फ स्मरन से शत्रू का नाश होता है, उनका वेदों में शत्रूग्न नाम बताया है। अब मैं आपको मंत्र बताने चा रही हूँ, गुपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। जाके सुमीरन ते रिपू नाशा, नाम शत्रूग्न वेद प्रकाशा। मंत्र फिर से सुनिए। जाके सुमीरन ते रिपू नाशा, नाम शत्रूग्न वेद प्रकाशा। अगर आपको हमारा चैनल पसंदा गया हो तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भूलिए। प्रभू सबका कल्यान करेंगे।